महाराष्ट्र में सिर्फ प्याज की खेती करने वाले किसान ही परेशान नहीं हो रहे हैं, बल्कि अब सोयाबीन उत्पादक किसानों के सामने भी समस्या आ खड़ी हुई है। राज्य की अधिकांश मंडियों में किसानों को सोयाबीन का सही दाम नहीं मिल रहा है, जबकि सोयाबीन की गिनती दलहन तिलहन दोनों फसलों में होती है। वर्धा जिले की हिंगनघाट मंडी में 7 फरवरी को किसानों को मात्र 28 रुपये प्रति किलो के न्यूनतम दाम पर सोयाबीन बेचने पर मजबूर होना पड़ा, जबकि इसकी MSP छियालीस रुपये किलो है। मतलब प्रति किलो किसानों को 18 रुपये का नुकसान हुआ, जबकि लासलगांव मंडी में किसानों को न्यूनतम दाम सिर्फ 30 रुपये किलो मिला। ऐसा भी नहीं है कि महाराष्ट्र में आवक बहुत ज्यादा हो, आवक सामान्य होने के बावजूद दाम बहुत कम मिल रहा है। किसान इसकी वजह से बहुत परेशान हैं। महाराष्ट्र देश का प्रमुख सोयाबीन उत्पादक है, इसलिए यहाँ के लाखों किसानों की आजीविका इसकी खेती पर निर्भर है। फिलहाल हिंगनघाट मंडी में 7 फरवरी को न्यूनतम दाम 2800, अधिकतम 4565 और औसत दाम 3800 रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि लासलगांव विंचुर में न्यूनतम दाम 3000, अधिकतम चार हजार पाँच सौ उनचास और औसत दाम चार हजार चार सौ पचास रुपये क्विंटल रहा। मतलब दोनों मंडियों में दाम चार हजार छह सौ रुपये क्विंटल की MSP से कम चल रहा है। केंद्र सरकार ने सोयाबीन की लागत प्रति क्विंटल तीन हजार उनतीस रुपये बताई है, इसलिए इस साल सोयाबीन की MSP में सरकार ने तीन सौ रुपये वृद्धि करके 2023 से 24 के लिए इसे चार हजार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल तय कर दिया है। अगर मंडियों में इतना दाम भी मिल रहा है तो उसे संतोषजनक माना जाएगा, क्योंकि घाटा नहीं होगा। वैसे किसान दस हजार रुपये क्विंटल की 2021 जैसी उम्मीद कर रहे हैं, जिसे इस साल पूरे होने के आसार कम हैं। Bureau report, market times TV.